androecium पुष्प का नरजनन भाग होता है। androecium एक बहुवचन शब्द है, इसके एक वचन शब्द के लिए स्टेमन शब्द का प्रयोग किया जाता है। अब स्टेमन अर्थात पुंकेसर मुख्यतः दो भागों में बटा होता है। ऊपरी भाग को पराग कोश कहते हैं तथा निचले भाग को तंतु कहते हैं, यानी फिलामेंट। पराग और तंतु आपस में संयोजी ऊतक की सहायता से जुड़े होते हैं। पराग द्विपालित्र, द्विकोष्ठीय और चतुष्कोणीय होता है। ये एक पुंकेसर की संरचना अर्थात स्टेमन की संरचना है। स्टेमन अब बहुत सारे पुष्पों में स्टेमन अर्थात एंड्रोस स्टेमन आपस में जुड़ जाते हैं, जैसे कि इस पुष्प में। इस पुष्प में एक यह एक चने का पुष्प है, इसमें androecium आपस में जुड़े हुए दिखाई दे रहे हैं। ये देखिए आपस में एक गुथे हुए इस प्रकार की व्यवस्था को मोनोएडपल्स कहते हैं, अर्थात पुंकेसर आपस में जुड़ चुके हैं। इसी प्रकार यह एक दूसरा पुष्प है, इसमें पुंकेसर आपस में जुड़े हुए नहीं है। इसे आप देख सकते हैं, पुंकेसर आपस में जुड़े नहीं है, यह काफ़ी दूर दूर है। इस प्रकार की व्यवस्था को पॉली एडेपल्स कहते हैं, अर्थात ये ये आपस में जुड़े नहीं है, स्वतंत्र हैं एक दूसरे से। धन्यवाद।